बेटा, सुबह ही उठते कर ले ये तीन काम। मां लक्ष्मी रहेंगी हमेशा मेहरबान। जानने से पहले जो भी भक्त मां लक्ष्मी को दिल से मानते हैं तो वीडियो को लाइक, सब्सक्राइब करें और कमेंट में हर हर महादेव जरूर से लिख के जाना। नंबर एक, बेटा सुबह उठकर सबसे पहले दोनों हथेलियों के दर्शन करें, फिर उन्हें आपस में रगड़ें और अपने चेहरे पर लगाएं। फिर इसके बाद धरती पर पैर रखने से पहले धरती माता को प्रणाम करें। नंबर दो, बेटा सुबह जल्दी उठकर स्नान कर लें, फिर साफ कपड़े पहनकर सूर्य देव को तांबे के लोटे में अग्र दे। ज्योतिष में सूर्य को सफलता, आत्मविश्वास और सेहत का कारक माना गया है। सूर्य देव को अग्र देने से कुंडली में सूर्य मजबूत होता है और जातक को क्रिया व्यापार में तेजी से तरक्की मिलती है। नंबर तीन, बेटा सूर्य को अग्र देने के बाद पूजा घर में देवी देवताओं को प्रणाम। बेटा सूर्यास्त के बाद जरूर करे ये चार काम, मां लक्ष्मी की कृपा से भरी रहेगी हमेशा तिजोरी। घर से धन कभी नहीं जाएगा। यह महादेव का वादा और आशीर्वाद है। जानने से पहले जो भी महादेव को दिल से मानते हैं तो वीडियो को लाइक, सब्सक्राइब करके जाना और कमेंट में हर हर महादेव जरूर लिखें। नंबर एक, बेटा सूर्यास्त के बाद घर के मुख्य द्वार पर घी का दीपक जलाना चाहिए और साथ ही तुलसी के पौधे में दीपक जलाए और मां लक्ष्मी को मन से याद करें। ऐसा करने से मां लक्ष्मी प्रसन्न हो जाएगी और तुम्हारी पुकार सुन के सारी मनोकामना पूरी कर देंगी। नंबर दो, बेटा सूर्यास्त के बाद अपने पूर्वजनों को नमन करना चाहिए। नमन करने के बाद अपने पूर्वजनों के तस्वीर के सामने दीपक प्रज्वलित करें। ऐसा करना बेहद ही शुभ होता है। नंबर तीन, बेटा सूर्यास्त के बाद भूल कर भी नहीं सोना चाहिए। ऐसा करने से मां लक्ष्मी रूठ जाती हैं।